नमस्कार दोस्तों, सैमसंग ने कुछ दिनों पहले एक बेहतरीन डिवाइस लॉन्च किया था, सैमसंग गैलेक्सी S9 Plus। जी हाँ दोस्तों, इस फोन का कैमरा काफी बेहतरीन था, अब तक का सबसे बेहतरीन कैमरा आपको इस फोन में देखने को मिलता है। तो इस फोन के काफी चर्चे हो रहे थे, ये फोन जाना जा रहा था अपने बेहतरीन कैमरा के परफॉर्मेंस के लिए, तो उसको टक्कर देने के लिए अब मार्केट में आने वाला है OnePlus का एक बेहतरीन डिवाइस OnePlus 6। जी हाँ दोस्तों, ये भी काफी बेहतरीन मोबाइल होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी S9 Plus का एंड OnePlus 6 का। जानेंगे कि इन दोनों में से कौन सा फोन बेहतरीन है, कौन सा फोन अपने प्राइस को वर्थ करता है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इन दोनों में से कौन से फोन का कैमरा बेहतरीन है। इससे जो आपको हेल्प होगी अगर आप लेने जा रहे हैं सैमसंग गैलेक्सी S9 Plus या फिर आपको लेना है OnePlus 6। तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुकूल, आप देख रहे हैं vector tech channel को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम बात कर रहे हैं सैमसंग गैलेक्सी S9 Plus की और OnePlus 6 की। तो चलिए कंपैरिजन करते हैं इन दोनों फोन की लुक्स की एंड डिस्प्ले की। तो यहाँ पे बात करें S9 Plus की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा 6.2 इंच का फुल HD plus infinity display. जहां दोस्तों एक बेहतरीन डिस्प्ले आपको इस फोन में देखने को मिलेगा जिसका एस्पेक्ट रेशियो है 18:9 का, मतलब कि ये फोन जो है वो पूरी तरह से बेजललेस होने वाला है। बट ऊपर एंड नीचे की तरफ आपको थोड़े से मोटे मोटे बेजल्स देखने को मिलेंगे। बट ये फोन का डिस्प्ले सच में काफी बेहतरीन है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको इस फोन में देखने को मिलता है एंड इस डिस्प्ले को प्रोटेक्शन देखने को मिलता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का। जी हाँ दोस्तों, मतलब कि ये फोन का डिस्प्ले अब तक का सबसे बेहतरीन डिस्प्ले होने वाला है। एंड यहाँ पे बात करें OnePlus 6 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा 6.2 इंच का ही फुल HD plus AMOLED display. जी हाँ दोस्तों, बट ये डिस्प्ले थोड़ा सा अलग है S9 Plus से, क्योंकि इस फोन में आपको देखने को मिलेगा iPhone X की तरह नॉच। जी हाँ दोस्तों, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है 19:9 का, मतलब कि ऊपर की तरफ आपको छोटा सा नॉच देखने को मिलेगा। बाकी जो फोन है वो होगा पूरी तरह से बेजललेस एंड इस फोन को भी आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का। तो इन दोनों फोन के डिस्प्ले सच में काफी बेहतरीन है, बट यहाँ पे मुझे S9 Plus का डिस्प्ले काफी बेहतरीन लगा। अगर आपको नॉच डिस्प्ले पसंद है तो आप जो है वो OnePlus 6 की तरफ जा सकते हैं, बट आपको एक बेहतरीन डिवाइस चाहिए तो आपको जो है वो S9 का डिस्प्ले काफी पसंद आएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं इस फोन की लुक्स की, दोनों फोन की लुक्स की, तो आपको S9 Plus में देखने को मिलेगी एल्यूमिनियम की बॉडी। जी हाँ दोस्तों, एक परफेक्ट डिजाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बैक साइड की तरफ आपको मिलेगा dual camera with LED flash and fingerprint sensor. एक प्रीमियम, एक लग्जरियस लुक आपको S9 Plus में देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे बात करें OnePlus 6 की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ग्लास प्लस मेटल की बॉडी। यहाँ पे भी आपको मिडल में देखने को मिलेगा dual camera with LED flash and fingerprint sensor. तो दोनों फोन के लुक्स एंड डिस्प्ले काफी बेहतरीन है। मुझे पर्सनली यहाँ पे S9 का लुक एंड डिस्प्ले काफी पसंद आया, बट आपको नॉच स्क्रीन चाहिए तो आप जो है वो जा सकते हैं OnePlus 6 की तरफ।
अभी यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन की परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों इन दोनों फोन का परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम होने वाला है, क्योंकि इन दोनों फोन में आपको देखने को मिलने वाला है क्वालकॉम की तरफ से आने वाला स्नैपड्रैगन का 845 वाला ऑक्टा कोर प्रोसेसर। जी हाँ दोस्तों, एक बेहतरीन प्रोसेसर आपको इस फोन में देखने को मिलेगा, जिसमें जीपीयू है एड्रीनो का 630 वाला, जो भी काफी वर्क करता है बेहतरीन तरीके से। तो इस फोन में आप काफी बेहतरीन तरीके से एक्सपीरियंस कर सकते हो, हाई ग्राफिक्स के गेमिंग के ढेर सारे एप्लीकेशन यूज कर सकते हो। इससे आपका मोबाइल गर्म भी नहीं होगा, हैंग भी नहीं होगा। तो इस फोन का परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन होने वाला है। इन दोनों फोन में आपको देखने को मिलेगी 3500 mAh की बैटरी। इन दोनों फोन में आपको देखने को मिलेगा USB type C का पोर्ट, बट यहाँ पे आपको OnePlus 6 में देखने को मिलता है उनका खुद का ही डैश चार्जिंग। जी हाँ दोस्तों, इससे जो है आपका मोबाइल लगभग एक घंटे के अंदर, जी हाँ दोस्तों एक घंटा भी नहीं, उससे पहले आपका जो मोबाइल है फुल्ली चार्ज हो जाएगा। एंड बात करें S9 Plus की, तो इसमें आपको USB type C का पोर्ट देखने को मिलता है, तो ये फोन जो है वो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। ये फोन भी एक घंटे के अंदर फुल्ली चार्ज हो जाएगा। तो इन दोनों फोन के परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम है। जी इन दोनों फोन में जो आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को मिलता है, कुछ कुछ मोबाइल में हमें देखने को नहीं मिलता। जब से आईफोन ने अपना ऑडियो जैक निकाला है तो हर कोई कंपनी ऐसा ही कर रही है, बट इन दोनों फोन में आपको ऑडियो जैक देखने को मिलता है। बट यहाँ पे बात करें सिम स्लॉट की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको OnePlus 6 में देखने को मिलेगा डुअल सिम का सपोर्ट। इस फोन में आप मेमोरी कार्ड नहीं डाल सकते। एंड बात करें S9 Plus की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा हाइब्रिड स्लॉट, मतलब कि आप तो एक सिम एक मेमोरी कार्ड या फिर दो सिम कार्ड यूज कर सकते हैं। एंड आप इसका स्टोरेज बढ़ा सकते हैं पूरे 400 GB तक। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ा स्टोरेज आप यहाँ पे S9 Plus में बढ़ा सकते हैं। बात करें यहाँ पे सिक्योरिटी की, तो दोस्तों यहाँ पे OnePlus 6 में आपको देखने को मिलेगा face unlocking, fingerprint sensor and pattern lock. But यहाँ पे बात करें S9 Plus की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको फेस अनलॉकिंग तो देखने को मिलता ही है, यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर भी है, पैटर्न लॉक भी है। बट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सैमसंग का खुद ही अपना आइरिस स्कैनर। जी हाँ दोस्तों, आंखों से आप आपका मोबाइल अनलॉक कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे एक एडवांटेज आपको S9 Plus में देखने को मिलता है। बात करें यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो दोस्तों आपको S9 Plus में देखने को मिलेगा एंड्रॉइड की लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम ओरियो। जी हाँ दोस्तों, 8.01 आपको आउट ऑफ the box इस फोन में देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे थोड़ा सा एडवांटेज आपको देखने को मिलेगा OnePlus 6 में। जी हाँ दोस्तों, अभी अभी कंफर्म हुआ है कि जो एंड्रॉइड की लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है P, वो आपको इस फोन में देखने को मिलेगी। बट ये phone out of the box Oreo के साथ में आएगा, बट आप जो है वो एंड्रॉइड P का बीटा वर्जन OnePlus 6 में इंस्टॉल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये एक बड़ा अपडेट आपको देखने को मिलेगा OnePlus 6 में। अब यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन के सबसे बेहतरीन फीचर की, जो कि है इन दोनों फोन के कैमरा। जी हाँ दोस्तों, OnePlus 6 में आपको देखने को मिलेगा बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा, 16 एंड 20 मेगापिक्सल का कैमरा आपको बैक साइड की तरफ देखने को मिलेगा, जिसका एपर्चर होगा f1.7 का एंड 1.9 का। जी हाँ दोस्तों, ये कैमरा काफी बेहतरीन होगा। Low light mode, portrait mode, bokeh mode, dual optical zooming, wide angle, इन सभी तरीके के काफी बेहतरीन बेहतरीन फोटोज आप जो है वो OnePlus 6 में खींच सकते हैं। एंड बात करें S9 Plus की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा 12 + 12 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा, जिसका एपर्चर है f1.5 का एंड f2.4 का। जी हाँ दोस्तों, डुअल एपर्चर आपको इस फोन में देखने को मिलेगा, जिसे आप कभी भी चेंज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अब तक का सबसे बेहतरीन कैमरा आपको इस फोन में देखने को मिलेगा। ये कैमरा सपोर्ट करता है OIS को, 2x optical zooming को, ऑटो फोकस को, लो लाइट को, सभी तरीके के फोटोज आप जो है वो S9 Plus में काफी बेहतरीन खींच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, S9 Plus जो है वो फिलहाल मार्केट में आ चुका है, तो इसके फोटो जो है वो अब तक के सबसे बेहतरीन फोटोज देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे सीधे सीधे S9 Plus का कैमरा सच में काफी बेहतरीन होने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों सेल्फी कैमरा की, तो दोस्तों आपको OnePlus 6 में देखने को मिलेगी 16 मेगापिक्सल की एक बेहतरीन सेल्फी। जी हाँ दोस्तों, जिसका एपर्चर है f2.0 का, तो इसकी सेल्फी काफी बेहतरीन आएगी। Low light, portrait mode, bokeh mode में काफी बेहतरीन तरीके से आप सेल्फी खींच सकते हो। बात करें S9 Plus की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी सिर्फ और सिर्फ 8 मेगापिक्सल की सेल्फी। जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ी सी कम सेल्फी है, बट इसका एपर्चर है f1.7 का, तो ये भी सेल्फी काफी बेहतरीन होगी लो लाइट में भी, पोर्ट्रेट मोड में एंड बुके मोड में। तो यहाँ पे बात करें सीधे सीधे कैमरा की, तो यहाँ पे OnePlus 6 का कैमरा काफी बेहतरीन होने वाला है, बट यहाँ पे S9 Plus market में आ चुका है, तो इसका कैमरा अब तक का सबसे बेहतरीन कैमरा है। दोस्तों S9 Plus जो है वो सपोर्ट करता है सुपर स्लोमो को। जी हाँ दोस्तों, अब तक का सबसे बेहतरीन सुपर स्लोमो आपको इस फोन में देखने को मिलेगा। और इस फोन में आपको देखने को मिलेगा AR emoji. जिस तरह से iPhone X में उनके खुद के इमोजी है, उसी तरह से आपको इस फोन में देखने को मिलेंगे AR emoji. तो ये भी एक काफी बेहतरीन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन की वेरिएंट की, तो दोस्तों आपको OnePlus 6 में देखने को मिलेगी 6 GB की रैम, 64 GB का स्टोरेज, 6 GB की रैम, 128 GB का स्टोरेज एंड एक नया वेरिएंट 8 GB की रैम, 256 GB का स्टोरेज। बात करें S9 Plus की, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा तीन वेरिएंट, 6 GB की रैम, 64 GB का स्टोरेज, 6 GB की रैम, 128 GB का स्टोरेज एंड 6 GB की रैम, 256 GB का स्टोरेज। या दोस्तों आपको OnePlus 6 में 8 GB का एक बेहतरीन वेरिएंट देखने को मिलता है। बात करें यहाँ पे प्राइसिंग की, तो 6 GB 64 GB का जो वेरिएंट है OnePlus 6 का, उसकी प्राइस लगभग जाएगी 37,000 तक। एंड बात करें S9 Plus की, जिसका जो वेरिएंट है 6 GB RAM 64 GB का स्टोरेज, उसकी प्राइस जाएगी लगभग 65,000। या दोस्तों प्राइस के मामले में काफी बड़ा डिफरेंस है, लगभग 30,000 का डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो मेरी माने तो आप जो है वो OnePlus 6 का वेट कर सकते हो, क्योंकि बहुत ही कम प्राइस में आपको S9 से भी बेहतरीन फीचर देखने को मिलेंगे OnePlus 6 में। बट अगर आप फैन है Samsung Galaxy S9 के, आपको जो है वो प्रोफेशनल एक परफेक्ट डिजाइन चाहिए, एक बेहतरीन इन्फिनिटी डिस्प्ले चाहिए, तो आप जो है वो बेझिझक ले सकते हैं Samsung Galaxy का S9 Plus। सो दोस्तों आप बताइए मुझे, आपको इन दोनों में से कौन सा फोन पसंद आया, आप कौन सा फोन बाय करना चाहिए वो बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा जो यूट्यूब चैनल है Vector tech को प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और आपका कोई भी सुझाव हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।